हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे relationship between different revenue concept कि जो भी revenue के कॉन्सेप्ट होते हैं, हमने देखे थे तीन, total revenue, average revenue and marginal revenue, उनके बीच में क्या रिलेशनशिप होता है। तो इस वीडियो में आप पढ़ेंगे बेसिक revenue का कॉन्सेप्ट। आप इसमें आप देखेंगे कि पहले revenue क्या होता है। इससे पहले के वीडियो में आप revenue उसके कॉन्सेप्ट जो कि होते हैं total revenue, average revenue, marginal revenue देख सकते हैं। तो पहले इससे पहले का वीडियो देख लें, फिर ये देखें। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि क्या-क्या रिलेशनशिप होता है एवरेज revenue और marginal revenue के बीच में। दो कंडीशंस होती है, जब प्राइस कांस्टेंट हो, फिर total revenue और marginal revenue में, फिर total revenue and price line में। सेकेंड कंडीशन आती है जब प्राइस डिक्रीज हो और आउटपुट इंक्रीज हो। यहाँ पर भी हम एवरेज revenue और marginal revenue में रिलेशनशिप देखेंगे, फिर Total revenue और marginal revenue के बीच में रिलेशनशिप। कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप इकोनॉमिक्स की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसमें कि आप इकोनॉमिक्स से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देखेंगे। और डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया की लिंक से आप वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड अदर सब्जेक्ट्स पे वीडियो देखेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई डाउट हो तो कमेंट कर सकते हैं। फर्स्ट देखते हैं कि revenue का कॉन्सेप्ट, तो जो कि रिलेशनशिप को बताता है। revenue हमको पता है कि किसी भी कमोडिटी को सेल करके जो हमको वैल्यू या मनी मिलता है उसको हम बोलते हैं revenue. तो revenue में हमने तीन टर्म्स देखी थी। Total revenue जो कि Total हमको मिलता है जितनी भी हमने क्वांटिटी सेल की है Total उससे। सेकेंड आता है एवरेज revenue की पर यूनिट क्वांटिटी को सेल करने से कितना revenue मिलता है। और नेक्स्ट आता है marginal revenue कि एक एक्स्ट्रा यूनिट को सेल करने से कितना revenue मिलता है। तो इसमें हम रिलेशनशिप को देखते हैं revenue कॉन्सेप्ट के बीच में, जो कि दो सिचुएशन में। फर्स्ट है जब प्राइस कांस्टेंट हो तब क्या रिलेशनशिप होता है। तो परफेक्ट कंपटीशन आपने पहले देखा था कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा लार्ज नंबर ऑफ बायर और सेलर्स रहते हैं और जहाँ पे कि मार्केट डिसाइड करता है किसी भी प्रोडक्ट के प्राइस को। तो ये वो सिचुएशन होती है जहाँ की फर्म एक्सेप्ट कर लेती है कि सेम प्राइजेस जो कि इंडस्ट्री डिटरमाइन करती है। तो जो भी कमोडिटी है उसकी कितनी क्वांटिटी सोल्ड होगी तो उसका प्राइस पर्टिकुलर सेम ही रहेगा। मतलब फाइव रुपीज़ प्राइस है तो सारी ही कमोडिटी फाइव रुपीज़ में ही सेल होगी। नेक्स्ट आता है कि जब प्राइस गिरता है तो आउटपुट इंक्रीज होता है। तो ये कंडीशन होती है इम्परफेक्ट कंपटीशन की। तो इस सिचुएशन में फर्म क्या करती है, फॉलो करती कि खुद की प्राइसिंग की क्या पॉलिसीज़ है, कैसे वो सेल्स को इंक्रीज़ कर सकती है, प्राइस को कम कर सकती है, ताकि वो कम प्राइस में ज़्यादा क्वांटिटी सेल कर सके। और ये होता है इम्परफेक्ट मार्केट की कंडीशंस में। तो इन दोनों को डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट आता है कि जब प्राइस कांस्टेंट है उस सिचुएशन में रिलेशनशिप देखते हैं एवरेज revenue और marginal revenue के बीच में।
जब प्राइस सेम है तो सारे आउटपुट के जितने भी लेबल्स है तो फर्म इन्फ्लुएंस नहीं कर सकती है मार्केट के प्राइस को। मार्केट के प्राइस में कोई चेंज नहीं होता क्योंकि ये कंडीशन ही ऐसी कि जहाँ पे प्राइस सेम होगा। तो फर्म जो होती है वो ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी जो सेम प्राइजेस मार्केट में डिसाइड हुआ है उसी पे उसको सेल करना होगा। मतलब कि फाइव रुपीज़ प्राइस डिसाइड हुआ है अगर किसी पेन का तो फाइव रुपीज़ में ही उसको सेल करना होगा, ना वो इससे कम कर सकती है ना ज़्यादा कर सकती है। तो हर किसी फर्म को revenue जो भी होता है वो एडिशनल यूनिट का इक्वल होता है एवरेज revenue से, मतलब कि marginal revenue इक्वल होगा एवरेज revenue के। हर एडिशनल यूनिट को सेम प्राइस में ही सेल किया जाता है। तो marginal revenue क्या होता है, एक एडिशनल यूनिट को सेल करने से जो प्रॉफिट हो रहा है, और एवरेज revenue पर यूनिट कितना revenue हो रहा है। तो एवरेज भी किसी भी जितनी भी क्वांटिटी सेल करेंगे तो प्राइस सेम है तो एवरेज revenue भी क्या होगा, सेम आएगा। तो इसका रिजल्ट होता है कि जो एवरेज revenue और marginal revenue कर्व होते हैं वो सेम होते हैं, हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन होती है और ये पैरेलल होते हैं एक्स एक्सिस के। ये कैसे होता है देखते हैं। तो अभी तक हमने देखा था कि जो एवरेज revenue marginal revenue क्या होते हैं, इक्वल होते हैं प्राइस के। तो ये क्या है कि प्राइस सेम है, प्राइस में कोई चेंज नहीं हुआ है। यहाँ पर क्या होता है, परफेक्ट इलास्टिक होते हैं डिमांड कर्व, क्योंकि यहाँ पे प्राइस सेम है, मतलब कि क्वांटिटी कितनी भी चेंज हो सकती है उसी प्राइस पे, पर प्राइस सेम है। तो ये क्या होता है, परफेक्टली इलास्टिक। तो कोई भी फर्म क्या करेगी, जितना भी सेल करेगी तो प्राइजेस क्या होंगे, सेम होंगे। यहाँ पर एवरेज revenue marginal revenue सारे लेवल्स ऑफ आउटपुट पे क्या होगा, सेम होगा। हम यहाँ देखते हैं कि यूनिट सोल्ड पहले हमने one two three four five, मतलब हमेशा एक एक यूनिट का इंक्रीज़ किया। प्राइस क्या है, फाइव रुपीज़ है हमेशा, क्योंकि प्राइस सेम रहेगा। Total revenue क्या होता है, जो हमारे इसका Total होता है, तो फाइव, फिर ये हो गया ten, ten plus five fifteen, fifteen plus five twenty, twenty plus five twenty five. या फिर बोला जाए तो क्वांटिटी और प्राइस का मल्टीप्लिकेशन, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होता है हमारा Total revenue. नेक्स्ट आता है marginal revenue. तो marginal revenue डिफरेंस होता है Total revenue का, तो five minus ten five, five minus fifteen five, fifteen minus twenty five, twenty minus twenty five five, मतलब कि हर में डिफरेंस कितना हो रहा है, फाइव यूनिट्स का। तो ये हमने कर्व बनाया जो कि रिलेशनशिप बताता है एवरेज revenue कर्व और marginal revenue कर्व के बीच में। यहाँ प्राइस और एवरेज revenue सेम क्यों बताया गया है? एवरेज revenue का फॉर्मूला होता है total revenue divided by quantity. तो हम जब भी इसको इससे डिवाइड करेंगे तो फाइव ही सेम प्राइस ही आना है, क्योंकि Total revenue होता है quantity into price divided by quantity. तो इस सिचुएशन में क्या होता है कि जो क्वांटिटी से क्वांटिटी क्रॉस हो जाएगा तो सिर्फ प्राइस बचता है। तो यहाँ पे क्या होता है, average revenue is equal to price, मतलब कि प्राइस और एवरेज revenue हमेशा सेम रहेगा।
अब जब हम इस टेबल को या शेड्यूल को ग्राफ पे प्लॉट करते हैं तो हमने देखा कि एक्स एक्सिस पे हमने लिया क्वांटिटी और वाई एक्सिस पे हमने लिया प्राइस। प्राइस हमको पता है फाइव है। अभी हमने देखा कि price equal to average revenue होता है क्योंकि यहाँ पे प्राइस कांस्टेंट है, क्योंकि हर पे एवरेज सेम रहेगा। Total revenue हम नेक्स्ट में देखेंगे, वो marginal revenue भी सेम होता है क्योंकि सब में सेम यूनिट का डिफरेंस है तो प्राइस का ही डिफरेंस होता है क्योंकि हम हर बार एक एक्स्ट्रा यूनिट को इंक्रीज करते हैं। जो Total revenue होगा वो इस तरीके से होगा। तो ये रिलेशनशिप बताते हैं कि जब प्राइस कांस्टेंट होगा तब क्या होता है, एवरेज revenue, marginal revenue और प्राइस क्या रहते हैं, इक्वल रहते हैं तीनों एक दूसरे के। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है कि relationship between T R and M R. यहाँ पे भी प्राइस कांस्टेंट है। अभी तक हमने एवरेज revenue और marginal revenue के बीच में रिलेशनशिप देखा था। अब Total revenue और marginal revenue के बीच में प्राइस कांस्टेंट है तो फर्म कोई भी कितनी भी क्वांटिटी सेल कर सकती है सेम प्राइस पे, क्योंकि परफेक्ट कंपटीशन में प्राइस मार्केट डिसाइड करते हैं। तो इसका रिजल्ट होता है कि जो marginal revenue कर्व और एवरेज revenue कर्व है वो हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन होते हैं, एक्स एक्सिस के बिल्कुल पैरेलल होते हैं। और जो marginal revenue होता है, जो हमने अभी देखा था टेबल में, कि वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो जो Total revenue भी जो इंक्रीज होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट रेट से इंक्रीज होता है, मतलब हर बार फाइव की ही रेट से क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो Total revenue का कर्व क्या होता है, पॉजिटिवली स्लोप स्ट्रेट लाइन होती है, जो कि ज़ीरो से स्टार्ट होता है, ज़ीरो लेवल ऑफ आउटपुट से, और जो कि स्ट्रेट हो जिसमें कि पॉजिटिव रिलेशनशिप बताते हैं। यहाँ देख सकते हैं अभी तक हमने देखा था कि ये तीनों का कॉन्सेप्ट। अब आता है कि Total revenue पहली क्वांटिटी पे Total revenue है फाइव, सेकंड क्वांटिटी पे Total revenue ten, fifteen third पे, फोर्थ पे ट्वेंटी और फाइव पे ट्वेंटी फाइव। तो जितना marginal revenue का डिफरेंस अगर कांस्टेंट रेट से, तो Total revenue भी कांस्टेंट रेट से इंक्रीज होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है कि relationship between T R and price line, total revenue और प्राइस लाइन के बीच में क्या रिलेशनशिप होता है। जब प्राइस कांस्टेंट है सारे लेवल ऑफ आउटपुट पे, तो एक सिचुएशन हमने देखी थी कि price is equal to average revenue is equal to marginal revenue, मतलब तीनों सेम है। तो प्राइस लाइन जो होती है वो सेम होती है marginal revenue कर्व के। तो ये होता है total revenue is equal to summation of marginal revenue. हमको पता है कि marginal revenue का जो Total होता है वही आता है हमारा Total revenue. तो जो marginal कर्व की जो लाइन होती है वो इक्वल होती है प्राइस लाइन के या टीआर लाइन के। और ये जो एरिया होता है यही होता है Total revenue का एरिया, क्योंकि जब हमने पहली क्वांटिटी ली तब हमारा था फाइव रुपीज़, जब सेकेंड क्वांटिटी ली तो हो गया टेन रुपीज़। तो ऐसे ये एरिया वन टू क्वांटिटी यहाँ पर इंक्रीज होते जाती है तो Total revenue ऐसा होता है। तो ये पूरा एरिया ही बताता है Total revenue को। नेक्स्ट, अभी तक हमने देखा था परफेक्ट कंपटीशन की सिचुएशन जहाँ पर कि प्राइस में कोई चेंज नहीं होता है, मार्केट डिसाइड करती है प्राइस को, प्राइस फिक्स्ड होता है। नेक्स्ट आता है, अब हम रिलेशनशिप देखेंगे एवरेज revenue और marginal revenue के बीच में। जबकि प्राइसेस गिर रहे हैं तो आउटपुट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। सिचुएशन में ये इम्परफेक्ट कंपटीशन की सिचुएशन है, तो फर्म्स क्या करती है, उनके सेल्स को बढ़ाने के लिए वो क्या करती है, प्राइजेस को कम करती है। तो क्या होता है, एवरेज revenue भी क्या होता है, गिरते जाता है। जैसे ही हम ज़्यादा क्वांटिटी बनाने लग जाते हैं तो हमको पर यूनिट कॉस्ट क्या होती है, कम होने लग जाती है। तो ये बताता है कि जैसे जैसे हम आउटपुट इंक्रीज़ करेंगे तो एवरेज revenue क्या होगा, कम होगा। तो क्या होता है कि जो हमारा marginal revenue होता है वो भी एवरेज revenue से कम होता है। जैसे ही हम एडिशनल आउटपुट करते हैं तो marginal revenue और कम होते जाता है। तो जो एवरेज revenue और marginal revenue का कर्व होता है वो स्लोप डाउनवर्ड होता है, लेफ्ट टू राइट। तो ये marginal revenue और एवरेज revenue दोनों गिरते हैं जैसे ही आउटपुट इंक्रीज होता है। तो जो marginal revenue वो डबल रेट से डिक्रीज होता है जितना कि एवरेज revenue होता है। marginal revenue का कर्व ज़्यादा स्टीपर होता है एवरेज revenue के कर्व से। marginal revenue जो होता है लिमिटेड होता है वन यूनिट तक। एवरेज revenue हर यूनिट पे डिराइव होता है और जो एवरेज revenue कंपेरेटिवली कम गिरता है marginal revenue से। तो हम इसका ग्राफ देखेंगे तो ये होगा एवरेज revenue और ये marginal revenue, मतलब कि marginal revenue ज़्यादा रेट से गिर रहा है और एवरेज revenue कम रेट से फॉल होता है। अब ये सिचुएशन की जब तो ये graph unit sold one two three four five, यहाँ एवरेज revenue दे रखा है five four three two one, तो Total revenue आएगा एवरेज इंटू यूनिट्स, तो five four into two eight, three into three nine, four into two eight और फाइव इंटू वन फाइव। तो यहाँ आ गया Total revenue. अब marginal revenue आता है हमारा Total revenue का माइनस, तो पहले हम जीरो से माइनस करते तो ये five, five minus eight three, eight minus nine one, nine minus eight minus one, eight minus five minus three. तो ये रेशियो होता है जिससे कि फॉल होता है। नेक्स्ट है रेशियो ऑफ फॉल, कि कितना रेशियो बता रहा है कि किस रेशियो से फॉल हो रहा है। तो जब हम देखते हैं एवरेज revenue जो कि वन वन के रेशियो से फॉल हो रहा है, पर marginal revenue जो कि टू टू के रेशियो से फॉल हो रहा है, मतलब five minus three two, three minus one two, one minus minus one तो two, minus one minus three तो टू। तो ये रेशियो बताता है कि एवरेज revenue से डबल रेट से marginal revenue गिरता है। तो ये इसका ग्राफ जो कि होता है एवरेज revenue कि पहले फाइव, फिर फोर, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन, तो ये इस तरीके से होते हैं। वही marginal revenue जो कि ज़ीरो होके माइनस तक भी जाता है। तो इस सिचुएशन में एवरेज revenue कभी भी ज़ीरो नहीं होगा क्योंकि पर यूनिट revenue तो कुछ भी हो गई सही। वहीं marginal revenue ज़ीरो भी हो जाता है और नेगेटिव भी होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है कि अभी तक हमने दो सिचुएशन में देखा था, अब जनरल रिलेशनशिप देखते हैं एवरेज revenue और marginal revenue के बीच में क्या होता है। यहाँ पर हम ना प्राइस सेम रखते हैं ना प्राइस में फॉल करते हैं, आउटपुट में चेंज, मतलब कोई मेंशन नहीं किया, बस हम जनरली रिलेशनशिप देखते हैं कि एवरेज revenue और marginal revenue कैसे एक दूसरे से रिलेटेड है। तो फर्स्ट सिचुएशन जहाँ पे कि ये इसका ग्राफ होता है कि जब एवरेज revenue बढ़ रहा है तब marginal revenue उससे हाई रेट से इंक्रीज होता है। तो ये इसका ग्राफ इससे आगे कि marginal revenue आगे है, फिर ऊपर जाकर जब एवरेज revenue मैक्सिमम होता है तो marginal revenue क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो ये हो गया एवरेज revenue जो कि एवरेज revenue मैक्सिमम है। तो इस सिचुएशन में जो marginal revenue है वो क्या होगा, कांस्टेंट रहेगा। फिर थर्ड सिचुएशन आती है जब एवरेज revenue गिरता है तो marginal revenue उससे ज़्यादा रेट से कम होता है। तो ये हमने देखा कि ये उससे कम हुआ। तो ये तीन रिलेशनशिप होते हैं basic average revenue marginal revenue के बीच में। तो अभी तक हमने देखा था स्पेसिफिक रिलेशनशिप जो कि डिपेंड करता है कि प्राइस और आउटपुट के बीच में क्या रिलेशनशिप था। यहाँ पर प्राइस सेम भी हो सकता है और वेरी भी हो सकता है और आउटपुट के बीच में इन्वर्सली रिलेटेड भी हो सकते हैं, मतलब कोई भी सिचुएशन हो सकती है। नेक्स्ट आता है कि relationship between T R and M R when price fall with rise in output, कि टी आर और एम आर के बीच में क्या रिलेशनशिप होता है जब प्राइस कम होता है और आउटपुट इंक्रीज होता है। तो फर्स्ट है कि एम आर जो होता है वो पॉजिटिव रहता है जब तक कि टी आर इंक्रीज होता है या फिर बढ़ता है। फिर नेक्स्ट होता है कि जो एम आर होता है वो ज़ीरो होता है जब टी आर मैक्सिमम पॉइंट पे होता है। फिर एम आर जो होता है वो नेगेटिव होने लग जाता है जब टी आर फॉल होता है या फिर गिरने लग जाता है। तो इस तरीके से ये एम आर कर्व होता है, तो डिटेल में देखते हैं। तो ये रहा टी आर और एम आर, ये unit sold one to five, average revenue, total revenue, marginal revenue. हमको पता है इन दोनों को इंटू करेंगे तो ये आता है हमारा Total revenue, इसके बीच का डिफरेंस marginal revenue. तो ये ग्राफ दे रखा है जो कि हमारा Total revenue इस शेप का होता है और marginal revenue ये।
तो अब रिलेशनशिप देखते हैं हम। तो पहले हमने देखा कि जब Total revenue इंक्रीजिंग रेट से, जो ग्राफ इस शेप से स्टार्ट होता है मतलब ये इंक्रीजिंग रेट को बताता है। तो पहले फर्स्ट सिचुएशन में क्या हो रहा है कि जो Total revenue है वो इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है, तब तक marginal revenue भी क्या होता है, डिक्लाइन होता है पर पॉजिटिवली। जब ये हाईएस्ट या मैक्सिमम होता है तब marginal revenue क्या होता है, ज़ीरो होता है ये सिचुएशन में। जब Total revenue गिरने लग जाता है तो marginal revenue क्या हो जाता है, नेगेटिव होने लग जाता है। तो ये रिलेशनशिप होता है Total revenue और marginal revenue के बीच में। तो इस वीडियो में आपने देखा revenue, average revenue, marginal revenue के बीच में रिलेशनशिप जब प्राइस कांस्टेंट है, फिर Total revenue marginal revenue के बीच में difference, Total revenue price line के बीच में डिफरेंस। नेक्स्ट सिचुएशन जब प्राइस गिर रहा है और आउटपुट इंक्रीज हो, तब Total revenue marginal revenue के बीच में रिलेशनशिप। जनरल रिलेशनशिप क्या होता है जब प्राइस पे हम और या फिर आउटपुट पे हम ध्यान नहीं देते हैं कि बेसिकली दोनों के बीच में क्या रिलेशनशिप है। फिर Total revenue और marginal revenue के बीच में जब प्राइस कम हो रहा है और आउटपुट इंक्रीज हो रहा है, तो ये डिफरेंट तरह की सिचुएशन बनती है Total revenue, marginal revenue और एवरेज revenue के बीच में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और किसी टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching this video. Thank you.